कैसे हो मेरे दोस्तों, Group B ही बी है आज का मामला, लेकिन हम बात पर्टिकुलरली करेंगे इंडिया वर्सेस जिम्बाब्वे के ऊपर। और खबरदार, अगर किसी ने इस मैच को हल्का समझने की कोशिश करी तो निपटारा वहीं पर पहली फुर्सत में कर लिया जाएगा। ऑल्दो इंडिया चार गेम्स में से तीन जीत कर चल रही है और टेबल टॉपर्स भी है, लेकिन आसान कुछ है नहीं। और अभी तक सेमीफाइनल्स की बर्थ जो होती है ना, वो रिजर्व होकर दे नहीं पाई है। आज हो जाएगी, ट्रिपल हेडर्स है आज, और Group B की सारी ही स्थिति आज कट टू कट क्लियर होएगी। अगर साउथ अफ्रीका और पाकिस्तान अपने गेम्स जीत जाता है, फिर वहां से इंडिया को जिम्बाब्वे को मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड में हराना ही होगा। लेकिन जो कैंपेन है ना, वो देखिए उतना आसान भी रहा नहीं है टीम इंडिया के लिए। पाकिस्तान से क्लोज कॉल एनकाउंटर हुआ था, नेदरलैंड से जीत मिली, लेकिन बीच में वहां पर मिडिल ओवर्स में स्लो हो गए थे। साउथ अफ्रीका से देखो हार मिल ली थी और बांग्लादेश के अगेंस्ट बहुत ही क्लोज मैच हुआ था। दूसरे एंड पर जिम्बाब्वे टूर्नामेंट से बाहर हुआ तो लूज करने के लिए उनके पास कुछ है नहीं देखो, और बढ़िया डिस्प्ले करने के लिए उनके पास सब कुछ है। फिर जैसे पाकिस्तान को हरा के अपसेट किया था ना, फिर वहीं पर वो देखना चाहेंगे ऐसा कि वैसा ही परफॉर्मेंस वो वापस से डिलीवर कर सके। लेकिन दोस्तों हैंड्स डाउन जिम्बाब्वे ने जिस तरीके से क्वालिफाइंग राउंड्स में डोमिनेट किया था और super 12 में भी बढ़िया परफॉर्मेंस किया था उनका, तो फिर ये कहा जा सकता है कि कमेंडेबल जॉब। स्पेशली जो अटैकिंग स्टाइल रहा है जिम्बाब्वे का टूर्नामेंट में, उससे उन्होंने सबका दिल बहुत ही जीता है। और हाँ, बैटिंग ने डिसअपॉइंट कर दिया उनके super 12 के T20 world cup campaign को। दोनों ही टीम सुपर एक्साइटेड होंगी क्योंकि संडे है, एमसीजी में जैम पैक्ड क्राउड रहेगा और गेम एमसीजी में खेलने का तो एक अलग सा ही रुतबा रहता है ना। आइए चलते हैं गेम के मेजर फैक्टर्स पे बात करते हैं। टीम इंडिया के स्टार ओपनर्स स्किपर रोहित शर्मा और वाइस कैप्टन केएल राहुल दोनों ही स्टार्ट देने में टीम को असफल से हुए हैं। इंडिविजुअली रोहित शर्मा ने नेदरलैंड्स के अगेंस्ट स्टेडली खेलते हुए एक हाफ सेंचुरी स्कोर करी थी और केएल राहुल ने बांग्लादेश के अगेंस्ट अपना खोया हुआ मोमेंटम प्राप्त कर लिया था, जहां पर राहुल ने 32 बॉल्स पर 50 रन स्कोर किए थे, लेकिन ठीक इमीडिएटली उसके बाद वो आउट हो गए थे। लेकिन अगर ऑन एन एवरेज की हम बात करेंगे ना, तो वो बहुत ही ज्यादा खराब रहा है यार। एवरेज ओपनिंग स्टैंड लगाया है 13 रन का और वहां पर ही 4.27 का रन रेट आया है यार। इंडिया के ऊपर पाकिस्तान और नमीबिया का ही खराब ओपनिंग स्टैंड का रिकॉर्ड आता है टूर्नामेंट में। फिर अगर टीम इंडिया टॉस जीतकर पहले बैटिंग करने का डिसीजन लेती है ना, तो फिर वहां पर जिम्बाब्वे के बॉलर्स दोनों ही ओपनर्स को वहां पर टेस्ट करने के बारे में सोचेंगे। दूसरे एंड पर जिम्बाब्वे की ओर से एक कंसर्न है Regis Chakabva. T twenty world cup की सात इनिंग्स में उनके नाम पर सिर्फ और सिर्फ 45 रन है और एवरेज है उनका 6.42 का और स्ट्राइक रेट तो और ही खत्म साइड पर है जो है 77.58 का। टूर्नामेंट की शुरुआत में ही wicket keeping batsman top order में बल्लेबाजी करते थे, फिर पता नहीं कौन सा किलिमंजारो हो गया कि उन्हें नंबर 6 पर शिफ्ट कर दिया गया कुछ मैचेस के लिए ही, लेकिन फिर नेदरलैंड्स के विरुद्ध मैच हुआ और इनको वापस से टॉप ऑर्डर में प्रमोट कर दिया गया और नंबर तीन पर भेज दिया गया। लेकिन वहां पर इनका बल्ला कुछ खास कमाल कर नहीं सका और चकाबुआ सिर्फ पांच ही रन स्कोर कर पाए और स्ट्रगल खासा कर रहे थे, जहां पर पंद्रह बॉल्स का सामना चकाबुआ ने किया। फिर तो दो दो जीवन दान इनको मिल गए, लेकिन उसको कन्वर्ट ही कर नहीं पाए। अब जब टीम मैनेजमेंट को क्लैरिटी ही नहीं आ रही है इनके ऊपर, तो फिर जाहिर सी बात है ना कि प्लेयर पर प्रेशर तो माउंट ही होता है, उससे उनका फुल पावर परफॉर्मेंस नहीं आके देता है। जबकि चकाबुआ में टैलेंट बेशुमार है, ऊपर से वो जल्दी जल्दी रन स्कोर कर सकते हैं और जिम्बाब्वे को एक रॉक सॉलिड शुरुआत दे सकते हैं। चलो जानते हैं पिच का हाल। पांच टोटल मैच पिच पर हुए हैं, जहां पर पहला ही inaugural match between India versus Pakistan के बीच में यहां पे हुआ था, जो बारिश की भेंट नहीं चढ़ा था। ध्यान दीजिएगा, नहीं चढ़ा था, वरना तो पूरा गेम होकर कोई करा नहीं पाया एमसीजी में। और देखो क्रिकेट फैंस का मूड भी इसकी वजह से बहुत ही लौझड़ हुआ। लास्ट के तीन मैचेस तो पूरे ही धुले और इंग्लैंड वर्सेस आयरलैंड का जो दो मैच हुआ था वो भी बारिश की वजह से बाधित हुआ था। डकवर्थ लुईस अप्लाई किया गया था, जहां पर आयरलैंड ने इंग्लैंड को हरा दिया था। लेकिन ऊपर वाले बादल का थोड़ा मिजाज अच्छा चल रहा है आज के गेम में, कोई रेन फोरकास्ट है नहीं और पूरा गेम आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अब मैच उतने हुए नहीं है तो पिच एकदम बढ़िया है, सपाट वाली, जिसमें शुरू में सीमर्स को मदद मिलेगी ऐसा लगता है, लेकिन कुछ ही समय के बाद से बॉल बैट पर बढ़िया तरीके से आने लगेगी, फिर क्या मौज ही मौज होगी बैट्समैन की। बाउंड्रीज बहुत बढ़िया है एमसीजी की, इतनी बड़ी कि आप स्क्वायर में खेलो और अगर तो चौका नहीं मिलेगा तो फिर आपके पास ये फ्रीडम रहती है कि बैट्समैन भाग के चार रन ले सकता है। फिर यहां पर रनिंग बिटवीन द विकेट्स पर ना एक्सक्लूसिव ध्यान देना पड़ेगा और भन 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 करके भागना पड़ेगा। चलिए आइए फिर जान लेते हैं प्रोबेबल इलेवन पहले टीम जिम्बाब्वे की। टीम अनचेंज रहते हुए दिख सकती है, जहां पर Wesley Madhevere, Craig Ervine captain, Regis Chakabva wicket keeper, Sean Williams, Sikandar Raza, Milton Shumba, Ryan Burl, Luke Jongwe, Richard Ngarava, Tendai Chatara और ब्लेसिंग मुजरबानी होंगे। ये होगी जिम्बाब्वे की playing 11. अब बात करते हैं इंडियन playing 11 की, तो वो भी सिमिलर ही दिखेगी। के एल राहुल, रोहित शर्मा कप्तान, विराट कोहली, सूर्य कुमार यादव, हार्दिक पांड्या, दिनेश कार्तिक the wicket keeper, अक्षर पटेल, रविचंद्रन अश्विन, भुवनेश्वर कुमार, मोहम्मद शमी और अर्शदीप सिंह। दोनों ही टीम्स फुल फ्लेजेड जीत के लिए जाएंगी अटैक मोड में, क्योंकि उससे कम तो चाहिए ही नहीं ना। क्या मानना है आपका? चलो ये तो बढ़िया है। एक बढ़िया इंटरेस्टिंग चीज भी बताता चलता हूं आपको। नंबर एक, इंडिया और जिम्बाब्वे पहली बार ऐसा होगा कि t20 world cup में आपस में भिड़ेंगी। नंबर दो, विराट कोहली सिर्फ अड़सठ रन दूर है अपने चार हजार के लैंडमार्क से। अगर वो ऐसा करते हैं ना तो फिर वर्ल्ड में पहले बैट्समैन होंगे जिन्होंने ये माइलस्टोन छुएंगे। नंबर तीन, सूर्य कुमार यादव पैंतीस रन ही मात्र दूर हैं एक हजार रन बनाने के एक कैलेंडर ईयर में। उनसे पहले सिर्फ पाकिस्तान के विकेटकीपर बैट्समैन मोहम्मद रिजवान ही ऐसा कर पाए, जहां पर उन्होंने दो हज़ार इक्कीस में टोटल तेरह सौ छब्बीस रन स्कोर किए थे। अभी करंटली स्काई के नाम पर नौ सौ पैंसठ रन है। नंबर चार, 2022 के पहले ना जिम्बाब्वे के सिकंदर रजा के करियर में 524 रन थे बयालीस टी ट्वेंटी मैचेस में, जिसमें सिकंदर का तेरह दशमलव चार तीन का एवरेज था और एक सौ छह दशमलव नौ तीन का स्ट्राइक रेट था। लेकिन मामला अब चेंज सा हो लिया है। 2022 में तो आपने क्रिकेट को पूरी तरीके से रिवैम्प सिकंदर रजा ने कर लिया यार, जहां पर उनके नाम पे तेईस टी ट्वेंटी मैचेस में 701 रन स्कोर है। उनका एवरेज आया है पैंतीस दशमलव शून्य पांच का और स्ट्राइक रेट क्लॉक हुआ है एक सौ इक्यावन दशमलव चार शून्य का। ये तो गजबी मेजर जंप है बॉस इनका। छह में से पांच हाफ सेंचुरी सिकंदर की अकेले 2022 में आई है, तो यार द परफॉर्मेंस स्पीक वॉल्यूम्स। अब अगर बैटिंग में नहीं चलते हैं तो फिर बॉलिंग में चल ही जाते हैं। क्या ही गजबी यूटिलिटी है सिकंदर रजा की। तो ये था बस आज का मामला। अब आपके पास और भी पॉइंट्स होंगे तो कमेंट सेक्शन पे बताना और हमारे ज्ञान का संचार कर सा देना यार। अगर आप डिसएग्री भी करते हो ना तब भी बताना, क्योंकि आप और हम ही तो मिलकर परिपक्वता लाते हैं। तो कैसी लगी आपको वीडियो? अच्छी लगी होगी ना तो लाइक और शेयर भन्ने से दबा देना, ताकि वीडियो में उड़ान बढ़ जाए और आगे तक सन्न करके चली जाए। पहली बार अगर लैंड हुए हो और कंटेंट अच्छा लगा हुआ होगा आपको तो सब्सक्राइब करना, हमें मजा तो देखो फिर आपको और हमको दोनों को बहुत ज्यादा आने वाला है यार। बेल आइकॉन भी फटक करके प्रेस कर देना, अरे तभी तो आपके चैनल swing की वीडियो मार्केट में आ गई है, पहली फुर्सत में पता चल ही जाएगा आपको। और हाँ, अपना और अपने घर वालों का ना बहुत ज्यादा वाला ध्यान रखना यार, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है। ठीक है, फिर मिलता हूं मैं आपसे।